की कोविश्यिल्ड वैक्सिन की पहली खेप दिल्ली पहुँच गई है और दिल्ली से वैक्सिन को देश के अलग-अलग हिसों में भीजा जाएगा पहले चरण में भारत सरकार ने सीरम इंस्टीट को एक करोड 11 लाक डोस का ओर्डर दिया है देखिए ये मंगल टीका है स्वासिका टीका है जिसकी अब दिलिवरी शुरू हो गई है कहां कहां पर आज वैक्सिन की खेप पहुँच रही है तस्पीरों के साथ आपको दिखा रही है जा रही है और थोड़ी देर में अलग-अलग राज्यों में भी वहां पर वैक्सिन की खेप प्राप्त हो जाएगी तो ये स्वासिका टीका है बड़ा दिन है जिसका देश तुनिया बेस सब्री से इंतिसार कर रही थी और आएए सीधे स्क्रीन पर नज़र डालिए जगह जगह पर तमाम राज्यों में दिल्ली से लेकर हमारे निउस 24 संबाद दाता मौझूद हैं एक एक करके आपको जानकारी देंगे सबसे पहले पल्लवी के पास आपको लिए चलते हैं क्योंकि आपके पास ये संजीवनी पहुँच रही है देखे पल्लवी आपको टीवी स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं दीपक दूबे मुंबई से आपको नज़र आ रहे हैं और इधर आप अन्य राज्यों से भी तमाम संबाद दाताओं को आप देख रहे हैं बिल्कुल देखिए विपनेश जिस तरीके से आपने कहा कि अलग अलग जगों पर यह वैक्सीन पहुंचने अब शुरुआत हो चुकी है उसकी और यही है कि अभी थोड़ी देर पहले ही यहां मेरे पीछे आप तस्वीर देख रहे हैं यह है टीटू टॉमिनल का कारगो का धर यहीं से जो है वैक्सीन बाहर निकले गए और यहां से अलग अलग चगों पर जाएगी हाला कि दिल्ली में जो सबसे में च्रीम ही राजीफ गांदी सूपर स्पेशालिटी और आस्पिटल है वहीं पर जो है बनाया गया है और बड़ा यहीं वज़ा गया है वह जो कि जो 34 बॉक्स जा रहा है कि स्पाइस जेट के तरफ से 34 बॉक्स जो हैं वो यहां दिल्ली में लांड कर रहे हैं अब यहां से क्या यह बाई रोड करनाल जाती है या फिर सीधे राजीव गांदी स्पिताल जाती है इसमें अभी क्लाइटी नहीं है क्योंकि भारत सरकार नहीं यह कहा था कि चार GMSDA यानि बड़े कोल्ड स्टॉरिज जो है वो भारत सरकार के चार है फिर वहां से अलग-अलग राज्यों के लिए जाएंगे लेकिन जिस तरीके से अभी फ्लाइट्स लगातार चल रही है या फिर स्पाइस जेट की हो, एर इंडिया की हो और नो और फ्लाइट चलाने की बात कही जा रही है जो दूसरे खेप में भी आएंगी तो इस तरीके से फ्लाइट्स अलग-अलग राज्यों में जा रही है जिसमें कि दिल्ली यहां पहुंची है और दिल्ली के राज्यों में जाएगी जो वैक्सिन पहुंची है दिल्ली एरपोर्ट